हेलो बच्चों, इस विडियो में हम आयतन और उसकी इकाईयां, वॉल्यूम एंड इस यूनिट्स के बारे में जानेंगे. राजू और बबलू राजू के घर में क्रिकेट खेल रहे हैं. राजू ने अपना बल्ला घुमाया और गेंद सीधी जाकर एक जग जिसमें पूरी तरह पानी भरा हुआ था, उसमें गिर गई. बबलू, चलो हम गेंद को इस जग से निकाल ले, वरना मा मुझे बहुट डाटेगी. राजू, क्या तुमने देखा कि जैसे ही गेंद इस पानी से भरे जग में गिरी, उसमें से कुछ पानी छलक कर बाहर बहे गया. हाँ बबलू, देखो, मेंस पर अब भी वो पानी है, लेकिन ऐसा क्यों हुआ? राजू, ऐसा इसलिए हुआ, क्योंकि हर वस्तू कुछ जगा लेती है, जिसे हम उस वस्तू का आयतन वॉल्यूम कहते हैं. मैं कुछ समझ नहीं पाया बबलू, तो क्या तुम मुझे और विस्तार में समझा सकते हो? हाँ, लेकिन एक शर्ट पर मेस पर छलका पानी तुम पहुचोगे. मन्जूर है, मन्जूर है, अब जल्दी से मुझे आयतन वॉल्यूम के बारे में समझाओ. पीग है, राजू, पहले तुम एक मापक कप लेकर आओ. राजू जट से अपने कमरे से एक मापक कप ले आया. अब बबलू ने जग में से गेंद निकाली और उसे एक बार फिर पूरी तरह से भर लिया. राजू, अब मैं इस गेंद को एक बार फिर इस जग में डालूँगा, और इस बार जब पानी चलकेगा, तो मैं उसे इस मापक कप में भर लूँगा. ये कहकर बबलू ने गेंद जग में डाली और एक बार फिर पानी चलक कर मापक कप में भर गया. राजू, क्या तुम मुझे बता सकते हो कि मापक कप में कितना पानी भरा है? राजू ने मापक कप में भरे पानी की सतह को देख कर कहा, पचास मिली लीटर, देखो राजू, गेंद इस जग में अपनी जगह बनाने की कोशिश करती है, इसलिए जग में से पानी बाहर चलक जाता है, जितनी जगह गेंद जग में बनाने की कोशिश करती है, उतना ही पानी जग के बाहर चलकता है, ये जगह जो गेंद लेती है उसका आयतन वॉल्यूम कहलाता है यहाँ जग में से 50 मिली लीटर पानी बाहर छलका है इसलिए हम कह सकते हैं कि गेंद का आयतन वॉल्यूम 50 मिली लीटर है रे वा बबलू ये तो बहुत मज़िदार है क्या मैं इस तरह से किसी भी ठोस वस्तू सॉलिड का आयतन पता कर सकता हूँ बिल्कुल तो चलो अब हम इस कंची का आयतन पता करने की कोशिश करें राजू ने जग में से गेंद निकाल ली और उसे पूरी तरह पानी से भर लिया फिर राजू ने इस बार जग में एक कंचा डाला अगर इस बार मापक कप में इतना पानी भरा है तो क्या आप बता सकते हैं कि कंचे का आयतन वॉल्यूम कितना है आप चाहे तो विडियो को रोक कर इसका उत्तर ढूंड सकते है मापक कप में भरे पानी की सतह दस मिली लीटर के निशान पर है इसलिए हम कह सकते हैं कि कंचे का आयतन वॉल्यूम दस मिली लीटर है कंचे का आयतन दस मिली लीटर है चलो बबलू मेरी मा आने ही वाली होंगी मैं जल्दी से मेज के पानी को पोच लेता हूँ और फिर हम बाहर चल कर क्रिकेट खेलेंगे राजू ने मेज पोच ली और दोनों दोस्त क्रिकेट खेलने चले गए बच्चों इस विडियो में हमने आयतन और उसकी इकाईया वॉल्यूम और इस यूनिट्स के बारे में सीखा अगले विडियो में हम कुछ दिल्चस्प उदाहरणों द्वारा इसके बारे में और जानेंगे